नमस्कार, हिंदी लर्निंग चैनल पर आपका स्वागत है। आज आशिमा महाजन हिंदी लर्निंग चैनल पर लेकर आई है क्लास सेवन के स्टूडेंट्स के लिए चैप्टर नंबर सिक्सटीन पत्रालय। Easy explanation, solve book exercise, written अनुवाद के साथ। अभी तक जितने भी चैप्टर अपलोड हुए हैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में प्लेलिस्ट का लिंक है, आप वहां जाकर देख सकते हैं। पत्रालय चैप्टर यानी कि आज पोस्ट ऑफिस चैप्टर पढ़ेंगे, डाकघर के बारे में पढ़ेंगे हम। एक्सप्लेनेशन को ध्यान से सुनिएगा बच्चों। मोहनः समर्थ आगच्छ पत्रालयम गच्छावै। मोहन समर्थ से कह रहा है, दो फ्रेंड्स हैं आपस में वार्तालाप कर रहे हैं, मोहन और समर्थ। मोहन क्या कह रहा है? समर्थ आगच्छ आओ, पत्रालयम यानी कि डाकघर, गच्छावै चलते हैं। समर्थ है किमर्थम, समर्थ पूछ रहा है किस लिए। मोहन है तत्र गत्वा पत्रानि आनेष्यावै, तत्र मतलब वहां, गत्वा मतलब जाकर, पत्रानि मतलब पत्र, आनेष्यावै मतलब लाएंगे। एकम पत्रम च मित्रम लेखिष्यावै, च मतलब और, एकम पत्रम एक पत्र मित्र को लेखिष्यावै लिखेंगे, वहां जाकर पत्र लाएंगे और एक पत्र मित्र को लिखेंगे। पत्रालय गत्वा <clears throat> पत्रालय गत्वा समर्थ है बहून जनान दृष्ट्वा मोहनम अपृच्छत। पत्रालय गत्वा, पत्रालय मतलब डाकघर, <clears throat> गत्वा मतलब जाकर, समर्थ है बहून जनान दृष्ट्वा बहुत लोगों को देखा, किसने? समर्थ ने। मोहनम अपृच्छत मोहन से पूछा। पत्रालय मतलब डाकघर जाकर या पहुंचकर समर्थ ने बहुत से लोगों को देखकर मोहन से पूछा। समर्थ है अत्र बहवा जना वर्तन्ते, अत्र मतलब यहाँ, बहवा मतलब बहुत, जना मतलब लोग, वर्तन्ते मतलब है, जहाँ बहुत लोग हैं। एते सर्वे किम किम कार्यम कुर्वन्ति, एते मतलब ये, सर्वे मतलब सब, किम किम मतलब क्या क्या, कार्य मतलब कार्य, कुर्वन्ति मतलब करते हैं, ये सब क्या क्या काम करते हैं। मोहन है, मोहन कह रहा है आगच्छ आओ, सर्वम कथयामि सब बताता हूँ। अत्र सर्वे जनाः विविधानि कार्याणि कुर्वन्ति, अत्र मतलब यहाँ, सर्वे जना सब लोग, विविधानि तरह तरह के, डिफरेंट टाइप्स के, कार्याणि काम, कुर्वन्ति करते हैं, यहाँ सब लोग तरह तरह के काम करते हैं। धनादेश लेखक है धनादेशम करोति, धनादेश कौन होता है? मनी ऑर्डर क्लर्क, ठीक है। धनादेशम करोति मनी ऑर्डर करता है। पंजीकर्ता पंजीकरोति जो रजिस्ट्री करने वाला होता है, रजिस्ट्री क्लर्क पंजीकरोति रजिस्ट्री करता है। अवशिष्ट कोशस्य लेखक ग्राहकेभ्यः धनं गृह्णाति तेभ्यः ददाति च। अवशिष्ट कोश, अवशिष्ट से ही पता चलता है बचा हुआ है ना, तो बचत खाता क्लर्क क्या करता है?
ग्राहकेभ्यः धनम गृह्णाति, ग्राहकों से पैसा गृह्णाति लेता है, तेभ्यः ददाति च और उन्हें देता है। फिर से सुन लीजिए क्या क्या काम करते हैं लोग। धनादेश याद रखना, धन से money, okay. Money order clerk money order करता है। पंजीकर्ता यानी कि रजिस्ट्री क्लर्क, क्लर्क रजिस्ट्री करता है। बचत खाता जो सेविंग करते हैं आपके अकाउंट्स को, है ना, सेविंग करते हैं आपके पैसों की, तो बचत खाता क्लर्क ग्राहकों से धनम गृह्णाति पैसा लेता है तथा उन्हें देता है। अन्य लेखक मूल्यम गृहीत्वा ग्राहकेभ्यः मुद्रा अंकितानि पत्राणि यशति। अन्य लेखक है दूसरा क्लर्क, मूल्यम गृहीत्वा पैसे लेकर, ग्राहकेभ्यः ग्राहकों को मुद्रा अंकितानि पत्राणि यशति मुद्रा अंकित पत्र देता है। कौन सा मुद्रा अंकित पत्र होता है? वो लगा होता है ना, आप जब लेटर पोस्ट ऑफिस से लेने जाओगे ना उसके ऊपर टिकट लगा रहता है, ठीक है, उसे कहते हैं मुद्रा अंकित। समर्थ है अत्र बहवा जना किमर्थम आगता। अब आप कहोगे मैडम अब तो ईमेल का जमाना आ गया है ना, लेकिन जब हम लोग पढ़ते थे तो हमने देखा हुआ है कि किस तरह पोस्ट ऑफिस जाते हैं, वहाँ पर जो नया लेटर लिखना होता है उस नए लेटर को जब लेते हैं तो उसके ऊपर ऑलरेडी यहाँ पर स्टैंप लगा हुआ एक आ, क्या कहते हैं उसको, स्टैंप लगी होती है, जो भी स्टिकर उसके ऊपर होता है ना, टिकट जिसे आप कहते हैं, तो वो वाला पत्र फिर लेके आते हैं, फिर उसमें लिखते हैं। समर्थ है। ईमेल से मुझे याद आया बच्चों, अगर आपके स्कूल में हिंदी ग्रामर में कहीं भी ईमेल हो, यानी कि ईमेल लेखन होता है, अनुच्छेद लेखन, निबंध लेखन, पत्र लेखन, संवाद लेखन, सूचना लेखन, कोई भी टॉपिक हो, विज्ञापन लेखन या फिर सार लेखन, कोई टॉपिक मेरे चैनल पर ऐसा नहीं है जो ना अपलोड हुआ हो। सारे के सारे आपको जो टॉपिक्स हैं नाइन्थ टेंथ की प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे, आप वहां जाकर देख सकते हो। नाइन्थ टेंथ की प्लेलिस्ट का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं आपको दे दूंगी। बहुत इजी तरीके से ईमेल लेखन, पत्र लेखन समझा रखा है बच्चों को, क्योंकि अक्सर बच्चों को ये फॉर्मेट हिंदी में लिखने ही नहीं आते हैं, वैसे इंग्लिश में भी नहीं आते हैं, लेकिन हिंदी में तो बिल्कुल भी नहीं आते हैं उन्हें। तो आप प्लीज़ सीखिएगा ज़रूर अगर आपको नीड हो तो, ठीक है। मोहन समर्थ है क्या कह रहा है? समर्थ है अत्र बहवा जना किमर्थम आगता। यहाँ बहुत लोग, बहवा जना बहुत लोग, किमर्थम किस लिए, आगता मतलब आए हैं। मोहन क्या कह रहा है? भो एते विविधेभ्य कार्येभ्य आगता। अरे एते मतलब ये लोग, विविधेभ्य तरह तरह के, कार्येभ्य आगता कार्यों के लिए आए हैं। कश्चित पत्राणि ग्रहीतुम कोई पत्र लेने के लिए, कश्चित धनादेशम कर्तुम कोई मनी ऑर्डर करने के लिए, कश्चित धनादेशम कर्तुम कोई सेविंग बैंक में पैसा जमा करने के लिए, कश्चित अवशिष्ट कोशे धनम रक्षितुम, सॉरी फिर से पढ़ रही हूँ, कश्चित पत्राणि ग्रहीतुम, कोई पत्र लेने के लिए, कश्चित धनादेशम कर्तु, कोई धनादेशन मतलब मनी ऑर्डर करने के लिए, फिर कश्चित अवशिष्ट कोशे धनम रक्षितुम, कहता कोई सेविंग बैंक में पैसा जमा करने के लिए, कश्चित तथा रूप्यकाणि ग्रहीतुम, और कोई जो सेविंग बैंक में पैसा जमा करने आया कोई उसमें से पैसा निकालने के लिए, कश्चित च पत्राणि पंजीकरणाय, और कोई पत्रों की रजिस्ट्री कराने के लिए आए हैं। समर्थ है, अहम तु जानामि, मैं तो समझता था या मैं तो जानता था, यत पत्राणि की पत्र पत्रवाहकस्य समीपे भवन्ति, पत्रवाहक कौन होता है? डाकिया, कि पत्र डाकिया के पास होते हैं। मोहन है, अब मोहन ने क्या रिप्लाई दिया? तत् अपि सत्यम, वह भी सत्य है, तत् मतलब वह, अपि मतलब भी, वह भी सत्य है, परम तस्य समीपे, परंतु उसके पास प्राय लिखितानि एव पत्राणि भवन्ति, लिखे हुए ही पत्र होते हैं। अब जो लेटर सब लोग अपने शहर से दूसरे शहर में या सेम शहर में डालते हैं तो वो तो लिखे हुए होते हैं, वो डाकिए के पास होते हैं, लेकिन अगर न्यू लेटर चाहिए तो उसके लिए पोस्ट ऑफिस जाना पड़ता है हमें। नवीनानि पत्राणि तो पत्रालये मिलन्ति, कि नए पत्र तो कहाँ से मिलते हैं? डाकघर में ही मिलते हैं, यानी कि बिना लिखे पत्र तो डाकघर में ही मिलते हैं। ओके, मोहन की बात को फिर से रिपीट कर रही हूँ, वह भी सही है, परंतु उसके पास प्राय लिखे हुए ही पत्र होते हैं, नए पत्र तो डाकघर में ही मिलते हैं। समर्थ है, समर्थ कह रहा है भ्राता भाई, पत्रालय से समीपे, डाकघर के समीप, एषा यह रक्त मंजूषा, रक्त होता है लाल, मंजूषा होता है डिब्बा, ये लाल हरिता च, लाल और हरा रंग का बक्सा किमर्थम स्तः, किस लिए है? भाई डाकघर के समीप ये लाल और हरे रंग के बक्से किस लिए हैं, यानी कि लेटर बॉक्स। मोहन कह रहा है एते द्वे एव पत्र मंजूषे स्तः, ये दोनों ही लेटर बॉक्स हैं। रक्तायाम मंजूषायाम वयम तानि पत्राणि क्षिपामहे, रक्तायाम लाल रंग के, मंजूषायाम लेटर बॉक्स में, वयम हम, तानी पत्राणि क्षिपामहे उन पत्रों को डालते हैं। यानी अनेषु नगरेषु ग्रामेषु वा गच्छन्ति, जो दूसरे नगरों और गांव में जाते हैं। यानी तो स्थान स्थानीयानि पत्राणि भवन्ति, जो स्थानीय लोकल, जो स्थानीय पत्र होते हैं, तानी वयम उन्हें हम, हरितायाम मंजूषायाम क्षिपामहे हरे रंग के लेटर बॉक्स में डालते हैं। पत्रवाहकाः पत्रालयात् पत्राणि आदाय गृहं गृहं गमिष्यन्ति संकेतांच दृष्ट्वा जनेभ्यः पत्राणि रूप्यकाणि च दास्यन्ति। अब सुनिए, पत्रवाहकाः यानी कि डाकिया, पत्रालयात अलग हो रहा है पत्रालय से, अब अपादान कारक की विभक्ति है, पत्रालयात डाकघर से, पत्रवाहक मतलब डाकिया डाकघर से पत्रानी आदाय पत्र लेकर गृहम गृहम गमिष्यन्ति घर घर जाएंगे। संकेतांच दृष्ट्वा और संकेत देखकर, संकेत क्या होता है? पता देखना है ना, और पते देखकर जने बे पत्रानी लोगों को पत्र रूप्यकानि च दास्यन्ति और मनी ऑर्डर के पैसे देंगे। एवं च पत्रालयस्य बहवः लाभाः सन्ति, इस प्रकार डाकघर के बहुत से लाभ हैं। क्लियर? ये हो गया आपके चैप्टर की एक्सप्लेनेशन। चलिए एक्सरसाइज की तरफ आगे बढ़ती हूँ। पहला क्वेश्चन आपके सामने है, लिखितानि पत्रानि क्या आनीति। लिखे हुए पत्र कौन लाता है? डाकिया लाता है। तो लिखितानि ऊपर से उतारा, पत्रानी ऊपर से उतारा, क्या की जगह पत्रवाहक याद करना है, बाकी अन्यति ऊपर से उतार लिया। पत्रालय किम किम कार्यम भवति, कहता है पत्रालय में क्या क्या, डाकघर में क्या क्या कार्य होता है। तो आपको बताया था money order clerk money order करता है, रजिस्ट्री क्लर्क रजिस्ट्री करता है, बचत खाता क्लर्क ग्राहकों से पैसा लेता है और उन्हें देता है, दूसरा क्लर्क पैसे लेकर ग्राहकों को मुद्रा अंकित पत्र देता है। ठीक है, तो ये सब लिख दिए आपको। धनादेशम पंजीकरणम अवशिष्ट कोशे धन रक्षणम ग्रहण च भवति तथा पत्रालय मुद्रा अंकितानि नवीनानि पत्राणि अपि मिलन्ति। पत्रवाहक अस्मभ्यं किम यशति, कहता डाकिया हमें क्या देता है? तो डाकिया हमें धनादेश मनी ऑर्डर तथा लिखे हुए पत्र देता है। ठीक है, रक्तायाम लाल रंग के लेटर बॉक्स में कौन से पत्र डालती है लेटर बॉक्स में? तो लाल रंग का जो लेटर बॉक्स है उसमें उन पत्रों को डालते हैं जो अन्य नगरों और गांव में जाते हैं। और सेविंग अकाउंट जो होता है आपका, उसमें कहता है जो आ, खाता क्लर्क है, बचत खाता क्लर्क, वो क्या करता है? तो बचत खाता क्लर्क जो होता है वो ग्राहकों से पैसा लेता है और उन्हें देता है। अवशिष्ट कोशस्य लिपिका अस्मभ्यं धनं गृह्णाति ददाति च। पंजीकर्ता पत्राणाम पंजीकरोति, कहता है रजिस्ट्री क्लर्क रजिस पत्रों की रजिस्ट्री करता है। पत्रवाहक के समीप यानी कि डाकघर के समीप लिखे लिखितानि भवन्ति। वैसे यहाँ पर ना वो आना चाहिए था, पत्रवाहकस्य समीपे पत्रानि, है ना, यत पत्रानि पत्रवाहकस्य समीपे भवन्ति लिखितानि पत्रानि। आप पत्रानि वर्ड भूल गई हूँ यहाँ पर मैं, आप वो ज़रूर लिखिएगा क्योंकि जो डाकिया है उसके पास लिखे हुए पत्र होते हैं ना, तो रिक्त स्थानों की पूर्ति में यहाँ पर आप पत्रानी करेंगे लिखितानी के साथ, लिखितानी पत्रानी भवन्ति। ठीक है, नवीनानी पत्रानी तो नए पत्र तो पत्रालय में ही मिलते हैं, डाकघर में ही मिलते हैं। स्थानीय पत्र हरे रंग के बॉक्स में यानी कि लेटर बॉक्स में डालते हैं। एवं पत्र, इस प्रकार पत्रालय के बहुत से लाभ हैं। नीचे लिखे शब्दों का संस्कृत वाक्यों में प्रयोग करना है। पत्रालय अस्माकं गृहस्य समीपे पत्रालय अस्ति, हमारे घर के समीप पत्रालय है। पत्रवाहक है, पत्रवाहक है स्थाने स्थाने पत्रानि वितरति, डाकिया जगह जगह पत्र बांटता है। पत्र मंजूषा, इयम पत्र मंजूषा रक्तवर्णा अस्ति, कहता कि ये जो लेटर बॉक्स है ना ये लाल रंग का है। नेक्स्ट, क्षिप्ति डालना, सोहन है रक्त मंजूषायाम पत्रम क्षिप्ति, सोहन लाल रंग के बॉक्स में पत्र डालता है। मुद्रा विक्रेता अस्मभ्य मुद्रा ददाती, जो मनी ऑर्डर वाला है वो हमें क्या देता है, पैसे देता है, ठीक है। तथैव का संधि विग्रह करना है बच्चों, तथा प्लस एव, पत्रालय का पत्र प्लस आलय, तत्रैव का तत्र प्लस एव, कश्चित का क्या प्लस चित, यद्यपि यदि प्लस अपि। नीचे लिखे गद्य खंड का हिंदी में अनुवाद करना है, Translate the following passage in Hindi. तो इस पैसेज की हिंदी आपको आगे रिटर्न अनुवाद में मिल जाएगी, आप वहां से देख सकते हैं। संस्कृत में अनुवाद कीजिए। मैं डाकखाने जाऊंगा, अहम पत्रालयम गमिष्यामि, क्योंकि फ्यूचर टेंस है। मैं बचत बैंक में रुपए रखूंगा, अहम अवशिष्ट कोशे द्रव्यम रक्षिष्यामि। कई बार बच्चों का मैसेज आता है रक्षति क्यों नहीं आया, तो बेटा जी रक्षति, पहली बात रक्षति स के साथ लगता है और दूसरी बात रक्षति लट लकार में लगता है। यहाँ पर गा गे गी लगा हुआ है, इसलिए यहाँ पर फ्यूचर टेंस लरिट लकार का प्रयोग हो रहा है। रक्ष धातु है, रक्षिष्यामि। डाकखाने में मनी ऑर्डर भी होता है, पत्रालय धनादेशम अपि भवति। ये टिकट बेचने वाला ग्राहकों को टिकट दे रहा है, अयम मुद्रा विक्रेता ग्राहक के मुद्रा ददाती। डाकखाने से हम पर बहुत उपकार होते हैं, पत्रालयी वयम बहुपकृता भवामे। तो अगर आपको पुनरावृत्ति परीक्षण चाहिए होगा तो आप कमेंट बॉक्स में लिख कर दीजिएगा, उसके बाद आपको प्रोवाइड करवा दिया जाएगा। टिल then आप इसका अनुवाद देखिए, अच्छे से अनुवाद को समझिए, वीडियो को एक दो बार ध्यान से सुनिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कीजिए और बिना लाइक किए इस वीडियो से प्लीज़ हटिएगा मत, ओके। बिना लाइक किए मत जाइएगा, शेयर किए बिना भी मत जाइएगा, क्योंकि ये कृतिका बुक के जो लाइक होते हैं वो होकर भी नहीं होते हैं। और दूसरी बात, कृतिका बुक के व्यूज़ बहुत कम होते हैं, तो आप जितनी ज़्यादा शेयर करोगे यूट्यूब पर उतना ज़्यादा ही पता चलेगा कि ये बुक भी इस चैनल पर अपलोडेड है। बाकी all the best for your exam. Next chapter कौन सा चाहिए या पुनरावृत्ति परीक्षण चाहिए तो पेज नंबर लिखकर बोल दीजिएगा, क्योंकि पुनरावृत्ति परीक्षण एक नहीं होता है, तो आप पेज नंबर बता दीजिएगा। Okay, good bye.